दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको YouTube ऐप के 10 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग्स और फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं, जिसको आप यूज करके आप अपने इंटरनेट डेटा को जल्दी खत्म होने से बचा सकते हो, साथ में अपने फोन के बैटरी को सेव कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों आज के टाइम में YouTube हर कोई अपने फ़ोन में यूज करते हैं। हम YouTube पर मूवी देखते हैं, सॉन्ग सुनते हैं, वीडियोस देखते हैं, लेकिन आज भी लगभग 90% लोग ऐसे हैं जो YouTube ऐप के इंपॉर्टेंट सेटिंग्स और फीचर्स के बारे में नहीं जानते हैं। वो कभी भी YouTube ऐप के अंदर सेटिंग्स नहीं करते, फीचर्स को यूज नहीं करते। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इन सेटिंग्स और फीचर्स के बारे में जान लोगे, आप खुद ही बोलोगे कि यार काश इसके बारे में पहले पता होता। तो इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है। वीडियो को पूरा जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब चलिए मैं आपको YouTube ऐप के 10 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग्स और फीचर्स के बारे में बताता हूं, ठीक है। अब जो हमारा पहला फीचर है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगर आप YouTube ऐप को प्राइवेट तरीके से यूज करना चाहते हो, ठीक है, आप चाहते हो कि YouTube पर आप कब क्या देख रहे हो उसका कोई भी रिकॉर्ड ना रहे, ठीक है, कोई भी सर्च हिस्ट्री क्रिएट ना हो, तो दोस्तों आपको एक फीचर यूज करना है। हमें YouTube के अंदर एक ऐसा फीचर मिलता है जिसको आप यूज कर सकते हो, आपका कोई भी रिकॉर्ड, कोई भी watch history, search history create नहीं होगा, ठीक है। आपको YouTube को ओपन करना है। YouTube को ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा टर्न ऑन इनकॉग्निटो मोड, ठीक है, आपको इस पर टैप करना है और दोस्तों आपके YouTube के अंदर एक नया यूजर इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है, जिसमें आप YouTube को यूज कर सकते हो। और दोस्तों जब आप इसको ऑन करके YouTube को यूज करोगे आपका कोई भी सर्च हिस्ट्री क्रिएट नहीं होगा, क्योंकि जब भी हम YouTube पर कुछ भी सर्च करते हैं, कुछ भी देखते हैं, उसका सर्च हिस्ट्री क्रिएट हो जाता है, पूरा रिकॉर्ड क्रिएट हो जाता है, ठीक है, कि हमने कब कौन सा वीडियो देखा है। बट जब आप इनकॉग्निटो मोड को ऑन करके YouTube को यूज करोगे दोस्तों आप प्राइवेट तरीके से YouTube को यूज कर पाओगे, कुछ भी क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। तो ये जो फीचर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और अच्छा फीचर है। इसके बाद दोस्तों काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि हम YouTube को ओपन करते हैं, ठीक है, स्क्रॉल करते रहते हैं, कोई ऐसा वीडियो, कोई ऐसा वीडियो हमें मिल जाता है जिसको हम बाद में देखना चाहते हैं, तो दोस्तों आप क्या कर सकते हो, उस वीडियो को, उस वीडियो को वॉच लेटर में ऐड कर सकते हो। जैसे मान लो कि ये वाला वीडियो है, ठीक है, या ये वीडियो है, सिंपली आपको थ्री डॉट पर टैप करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेव टू वॉच लेटर, आपको इस पर टैप करना है और आपका जो वीडियो है वो वॉच लेटर के सेक्शन में ऐड हो जाएगा। आपको यहाँ पर मिलेगा वॉच लेटर, ठीक है। जो भी वीडियो आप सेव करोगे वॉच लेटर में आपको यहाँ पर शो हो जाएगा।
तो दोस्तों इस तरह आप इस फीचर को भी यूज कर सकते हो, बाद में उस वीडियो को देख सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको सेटिंग पर टैप करना है, सेटिंग पर आपको टैप करना है, सेटिंग में जाना है। आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, सेटिंग्स मिलेंगे, फीचर्स मिलेंगे, ठीक है। आपको जनरल पर टैप करना है, ओके। अब इसके अंदर आपको पहले नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा, remind me to take a break. ये जो फीचर ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों हमारे घर में बच्चे होते हैं, ठीक है, हमारे घर में बच्चे होते हैं, वो कंटिन्यू YouTube को यूज करते हैं, लगातार YouTube पर वीडियो देखते हैं, मूवीज़ देखते हैं, सॉन्ग सुनते हैं। दोस्तों अगर आप ब्रेक ऐड करना चाहते हो, ठीक है, आपको इसको इनेबल करना है। जब आप इसको इनेबल करोगे, ठीक है, आपको यहाँ पर टाइमिंग डालना होगा। जो भी टाइम आप डालोगे उतने टाइम बाद YouTube ब्रेक के लिए बोलेगा, ठीक है, कि ये जो टाइम है ये ब्रेक का टाइम है, ओके, आपको रिमाइंड कराता रहेगा। तो इस तरह आप इस फीचर को यूज कर सकते हो, ओके। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेकेंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा, remind me when it's bed time, okay. काफ़ी सारे लोगों की यह आदत होती है कि वो किसी टाइम, किसी भी टाइम YouTube को यूज करने लगते हैं, YouTube पर मूवी, सॉन्ग, वीडियो देखने लगते हैं। दोस्तों आप अगर यहाँ पर इसको ऑन कर देते हो, आपको टाइमिंग सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। जो भी टाइम फ्रेम आप सेलेक्ट करोगे, जैसे मान लो कि हमें रात में YouTube को यूज नहीं करना है, हम डाल देंगे आठ बजे से सुबह आठ बजे तक, ओके। और दोस्तों अगर इस टाइम इसके बीच में आप YouTube को ओपन करोगे, YouTube आपको बोलेगा कि it's a bad time, ये YouTube use करने का सही टाइम नहीं है, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों आप इस फीचर को भी यूज कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पर अपीयरेंस का ऑप्शन मिलेगा, आप YouTube के अंदर डार्क मोड को इनेबल कर सकते हो, ठीक है। डार्क मोड को इनेबल करने से आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो सेव होगी, लॉन्ग टाइम तक आप YouTube को यूज कर पाओगे, ओके। अब इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्लेबैक इन फीड्स। दोस्तों ये जो फीचर है ये अच्छा भी है, खराब भी है। आप जब YouTube को ओपन करोगे, ठीक है, अगर आप कोई भी वीडियो प्ले नहीं करते हो, वीडियो पर क्लिक नहीं करते हो, सिर्फ स्क्रॉल करते हो, ठीक है, आपका वीडियो स्क्रीन पर ऑटोमेटिक प्ले होता रहेगा अगर आप ऑलवेज ऑन कर दोगे, ठीक है। आप YouTube को ओपन करोगे, जो भी स्क्रीन पर वीडियोस रहेंगे वो ऑटोमेटिक प्ले हो जाएंगे, ठीक है। इसका नुकसान ये भी है कि आपका जो इंटरनेट डेटा है वो जल्दी खत्म हो जाएगा। दोस्तों अगर आप वीडियो को बिना प्ले किए देखना चाहते हो तो आप इसको ऑन कर सकते हो, ठीक है। अगर आप डेटा सेव करना चाहते हो तो आप इसको ऑफ कर सकते हो, क्योंकि जब स्क्रीन पर आपका वीडियो प्ले होगा तो इंटरनेट डेटा भी जल्दी खत्म हो जाता है। और दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे फालतू के वीडियोज़ होते हैं जो ऑटोमेटिक प्ले होते रहते हैं और इंटरनेट डेटा काफ़ी तेज़ी से ख़त्म होते रहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको यही बोलूँगा कि आप इसको हमेशा ऑफ करके रखो, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डबल टैप टू सीक।
जब भी हम कोई भी वीडियो प्ले करते हैं और स्क्रीन पर डबल टैप करते हैं तो 10 सेकंड हमारा वीडियो आगे चला जाता है, फॉरवर्ड हो जाता है, ठीक है। अगर आप और ज़्यादा फॉरवर्ड करना चाहते हो, डबल टैप करके आप चाहते हो कि आपका जो वीडियो है वो 15 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड, 60 सेकंड आगे चला जाए, फॉरवर्ड हो जाए, तो दोस्तों आप इसको अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हो, सेट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह आप इस फीचर को भी यूज कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन मिलता है, रिस्ट्रिक्टेड मोड, ठीक है। रिस्ट्रिक्टेड मोड जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है, ऑप्शन है। देखो हमारे YouTube को बच्चे यूज़ करते हैं, घर में काफ़ी सारे बच्चे होते हैं, वो YouTube पर कार्टून वगैरह देखते हैं, फ़ोन लेकर YouTube चलाते रहते हैं, और काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि स्क्रीन पर एडल्ट कंटेंट आ जाता है, ओके। तो दोस्तों अगर आप चाहते हो कि कोई भी पोर्नोग्राफी टाइप का एडल्ट कंटेंट स्क्रीन पर ना आए तो आपको इसको ऑन कर देना है, रिस्ट्रिक्टेड मोड को ऑन कर देना है, और दोस्तों आपके स्क्रीन पर ऐसे कोई भी कंटेंट शो नहीं होंगे, ठीक है। आपके YouTube के अंदर ऐसे कोई भी वीडियोस नहीं आएंगे। तो इसलिए ये जो सेटिंग है, जो फीचर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद अगर आप अपना इंटरनेट डेटा सेव करना चाहते हो, ठीक है, आप अपना इंटरनेट डेटा जल्दी ख़त्म होने से बचाना चाहते हो, तो आपको डेटा सेविंग मोड को ओपन करना है, ठीक है। यहाँ से आपको डेटा सेविंग मोड को हमेशा ऑन करके रखना है। आप देख सकते हो ऑलरेडी मैंने इसको ऑन कर रखा है, आपको यहाँ से डेटा सेविंग मोड को ऑन कर देना है, ठीक है। अगर आप YouTube पर लिमिट सेट करना चाहते हो, जैसे मान लो कि आपको two G B data per day मिलता है, आप चाहते हो कि एक दिन में YouTube सिर्फ पाँच सौ एम बी डेटा खर्च कर पाए, तो दोस्तों आप यहाँ पर लिमिट भी सेट कर सकते हो, ओके। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल डेटा यूजेस रिमाइंडर, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पर आपको डेटा डाल देना है, जितना भी लिमिट आप सेट करना चाहते हो। जैसे मान लो कि हमें 500 एमबी पर लिमिट सेट करना है, तो 500 एमबी डालना है, एमबी पर टिक करना है, ओके कर देना है। जैसे ही 500 एमबी डेटा YouTube खर्च कर लेगा, आपके पास रिमाइंडर आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि YouTube ने 500 एमबी डेटा ख़त्म कर दिया है, ठीक है। तो इस तरह आप इस फीचर को भी यूज कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऑटो प्ले का, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि कोई वीडियो है, ठीक है, वीडियो खत्म होने के बाद नेक्स्ट वीडियो, अगला वीडियो ऑटोमेटिक प्ले हो जाए, तो आपको हमेशा इसको ऑन करके रखना होगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह, इस तरह आप इन सभी फीचर्स को यूज कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऑल हिस्ट्री, ठीक है। अगर आप YouTube के हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हो, आप चाहते हो कि जो भी सर्च हिस्ट्री है, वॉच हिस्ट्री है, वो डिलीट हो जाए, तो दोस्तों आपको मैनेज ऑल हिस्ट्री पर टैप करना है। जो भी वीडियोज, जो भी चीज़ें आपने सर्च किया है, जो भी चीज़ें आपने देखा है, इसके अंदर आपको शो हो जाएगा। आप उसको इस सेटिंग में जाकर डिलीट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप YouTube के अंदर इंपॉर्टेंट सेटिंग्स कर सकते हो, फीचर्स को यूज कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।